यूपी के मुख्यमंत्री योगी अधित्यनाथ त्वारा शोशन और हिंसा का शिकार होने वाली महिलाओं को सुरक्षा और सहायता उपलब्द कराने के लिए 181 हेलप्लाइन सेवा शुरू कराए गई थी लेकिन कुछी दिन बाद ये सेवा कोशांबी जिले में धड़ाम नजर आई ऐसा ही हाल कोशांबी जिले में स्थापित आशा जोती केंद्र का है इस केंद्र में आए दिन ताला लगा रहता है 181 हेलप्लाइन में लगे सभी करमचारी अपने अपने कमरे में रहते है लेक्सर कोतवाली के जिवारेडी गाउं में उस समय अफरा दफरी मज़ के जब खनन माफियाओं के गुर्गों ने ग्रामीरों पर धारदार हत्यारों से हमला कर तीन लोगों को घायल कर दिया सूचना पर पहुंची पुलिस ने सभी घायलों का मेडिकल कराकर चान भी इंच शुरू कर दी है अपने लड़कों के साथ पुरी टीम के साथ आया तो दबंगी दिखाती है सब को मानने की कोशिश करे गई होज जान बचाके लोग आगे खनन करते हैं उपर से लोगों को धंगी जाता और ताना सिकाथ दोनों लड़के उसके और दोनों उसके बतीजे पिस्टल लेके भा इसके बाद भी कारवाई नेथी जो ओधा घृता खदर ना गया आधि में बहुत पुरा कभी बड़ेस तरसा कि उसने कई परसो रात जो सिसी निर्मान अचे मेंनेपूर वह को भी को दोगा श्रम पूचा दिया समय उसके उसमें सिकायत करती हैं उसके उसमें सिकायत करती ह आपके साथ दो अन्य भी थे दो न्य भी थे यहां दो बड़ा गजा पर चलदी है तो अब दो बार के प्रधान दे हुए इनों तीस तारीक में इस्ता आड़ जिन पहले अपना खेत को दे तीस तारीक में रात दुब में नों वो खेत होती है साथ ये ये लोग वाइरिंग वाइरिंग से जान से मांगे की दे रहे थे आज हमारे बच्चे पर्दी मोलोग और विसाल गाहों से भाहरा आए रहते हैं अपने घर के साफ पास थोड़ी दूर पर इन्ना जिब्रदस्ती मोटर से के लिए और मांने का धार्धार हथियालों और एक बच्चे का तो गला गोट का माणने का परियास के लो और यह कह रहे हैं कि हमारा सासन पर सासन कुछ भी का रहा था हमार जो पैसे देख कम कर रहे हैं कहने लगा तो फैस्दा कर लो नहीं तो गड़ तक लासी जागी तुम्हारी भी वैस भाई साम जित नहीं कहता है ता मैं तो यह सासन पर सासन पर सासन के उम्मीद करना हूँ कि इन करन लुआ पर हो कि उनों को सक्सेस कारवाई हो और हमें नहीं में साथ